Excel के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, क्या आपको पता है कि यदि हम कोई लोन लेते हैं, चाहे वो होम लोन हो, बाइक लोन हो, कार लोन हो या किसी भी तरह का लोन हो, तो हमें EMI कैलकुलेशन करने की ज़रूरत होती है, राइट। और EMI कैलकुलेशन करने के लिए आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों का पता होना ज़रूरी है, जैसे कि आपका लोन अमाउंट क्या है, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, कितने सालों के लिए लोन लेना चाहते हैं। इन चीज़ों के बेसिस पे यदि ये इन्फॉर्मेशन आपको पता हो तो इन चीज़ों के बेसिस पे, इन इनपुट के बेसिस पे आप EMI का पता लगा सकते हैं। EMI का मतलब होता है कि बैंक या जिससे भी आप कर्ज लेते हैं तो उसे पर मंथ कितना पैसा पे करना होगा। तो इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं एक होम लोन के लिए कि होम लोन का EMI हम कैसे कैलकुलेट करें। तो आप देख सकते हैं कि मेरे excel पर कुछ इन्फॉर्मेशन है, जैसे लोन अमाउंट, जिसे जिसको प्रिंसिपल अमाउंट भी कहते हैं, वो थर्टी लैक्स मैंने लिया है। रेट ऑफ इंटरेस्ट टेन पॉइंट फाइव लिया है मैंने। ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है पर एनम का होता है, राइट। और पीरियड, पीरियड इन ईयर्स लिखे हैं फिफ्टीन, फिफ्टीन ईयर्स के लिए लोन लेना है और थर्टी लैक्स लेना है, जो जिसका रेट ऑफ इंटरेस्ट ten point five percent है। तो इसके बेसिस पे हम EMI कैसे निकालें, तो excel में EMI आप बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। इसके लिए आपको PMT formula का यूज करना होता है। तो जिस सेल में आपको EMI निकालना है उसमें कर्सर रखें, इक्वल टू साइन लिखें और लिखें PMT, राइट। तो फार्मूला यहाँ आ जाएगा, इसे डबल क्लिक करें। इसके बाद सबसे पहले रेट ऑफ इंटरेस्ट है, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट के लिए सेल पर हम क्लिक करते हैं। चूँकि ये रेट ऑफ इंटरेस्ट एक साल के लिए है, हमें पर मंथ के लिए निकालना है, राइट। तो इसमें डिवाइड करना होगा आपको ट्वेल्व से, तो वन मंथ का रेट ऑफ इंटरेस्ट आ गया। उसके बाद कॉमा देने के बाद जो टीन्योर है, राइट, कितने ईयर्स के लिए आप लोन लेना चाहते हैं उस सेल को हमने सेलेक्ट करा। तो अभी हम फिफ्टीन ईयर्स के लिए कैलकुलेट कर रहे हैं, राइट। तो ये फिफ्टीन जो है ईयर्स में है, तो वन ईयर में बेसिकली ट्वेल्व मंथ्स होते हैं, राइट। तो इसमें हम मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व, मतलब हर साल आपको बारह EMI देने पड़ेंगे, राइट, पंद्रह साल तक लगातार। उसके बाद जो प्रिंसिपल अमाउंट है, जो प्रेजेंट वैल्यू है जो इस सेल में है, तो इसे हम क्लिक कर लेंगे। उसके बाद ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे। तो ये जो EMI आपको दिख रहा है, जो तैंतीस हज़ार एक सौ इकसठ संतानवे पैसा, इतना पर मंथ के हिसाब से EMI देना पड़ेगा यदि इतना लोन ऑफ इन इतना प्रिंसिपल हो या लोन अमाउंट हो, ten point five percent rate of interest हो और फिफ्टीन ईयर्स के लिए। तो इसमें कोई भी डेटा आप चेंज करेंगे तो ऑटोमेटिकली EMI यहाँ चेंज हो जाएगा। लेट्स से कि मैं थर्टी लैक्स लोन लेना चाहता हूँ टेन पॉइंट फाइव परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट से ट्वेंटी ईयर्स के लिए, तो ट्वेंटी मैं यहाँ जैसे लिखूंगा तो आप देख सकते हो कि EMI कम हो गया, राइट, ट्वेंटी ईयर्स तक। लेट्स से कि जो आपको प्रिंसिपल अमाउंट है, लोन अमाउंट है, ये मैं चालीस लाख कर देता हूँ, तो उसी के अकॉर्डिंगली यहाँ जो आप देख सकते हैं EMI चेंज हो गया। तो दोस्तों आपने देखा कि excel के अंदर यदि आपको किसी भी प्रकार का लोन लेना चाहते हैं, उसका EMI निकालना चाहते हैं, तो PMT formula के हेल्प से आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो आशा है वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद है इसे लाइक करें, इसे शेयर करें और KK HindiGyan यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.